Namaskaar Dosto, मैं अरुण एक बार फिर से आप सभी का Learn Application Software में हार्दिक स्वागत करता हूं। Dosto aaj ki video में बात करेंगे कि कई बार क्या होता है, व्हाट्सएप में कोई इमेज Open नहीं होती है, चाहे आप किसी भी document में उसे Open कर लें। तो चलिए उसी वीडियो, उसी पर एक वीडियो मैंने बनाया है, आप सभी को दिखाना चाहूँगा। सबसे पहले देखिए इस फोल्डर, फोल्डर को Open करेंगे। इसमें मेरे पास ये व्हाट्सएप की तीन इमेज है। मैंने अपने व्हाट्सएप को कंप्यूटर में कनेक्ट किया और तीन इमेज को मैंने डाउनलोड कर लिया। अब मैं इसको वहाँ इस Whatsapp Image को फ़ोटोशॉप में लेके आता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये, अ, इसको एरर बता देता है और ये Open नहीं होने देता। और इसमें ये, ये भी कह रहा है कि क्या नाम है, ये S O F D Q T करके ये इसका कोड बन जाता है इमेज का, वो है ये, और उस कोड के कारण ये इसके फ़ोटोशॉप में नहीं खुलती। तो इसको खोलने के लिए हमें क्या करना है वो मैं इसको वीडियो में बताऊंगा। ये देखिए मैं दूसरी इमेज लेके आया, ये भी Open नहीं हुई। तो यहाँ पे सबसे पहले विंडो are करके आपको अपना एम एस पेंट खोल लेना है। जैसे ही एम एस पेंट खुलेगा तो इस पिक्चर को आप चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं, वैसे इसकी ज़रूरत नहीं है। चलिए अपने फ़ोटो वाले पोर्शन पे चलते हैं। यहाँ से हम अपनी इन फ़ोटो को लेके जाएंगे, इकट्ठा नहीं लेके चलते हैं, एक एक करके लेके चलते हैं। तो ये देखिए मैं एम एस पेंट में गया और यहाँ ला के मैंने इसको ड्रैग करके छोड़ दिया। यहाँ पे don't save कर देना है, जो पेज हम मैंने बड़ा किया था उसको don't save कर देना है। और बाकी देखिए जो वो पेज है जो मैं ड्रैग करके लेके आया था ये आगे, यहाँ से आपको सेव करना है। आपको कंट्रोल एस कर देना है। कंट्रोल एस करने के बाद आपकी ये पिक्चर जो है एक नॉर्मल पिक्चर बन चुकी है, व्हाट्सएप से हट चुका है ये। और दूसरी इमेज को भी ड्रैग करके लेके आया मैं और यहाँ पे छोड़ दिया और कंट्रोल एस कर दिया। यहाँ पे एक सेव का ऑप्शन भी आ रहा है ऊपर। और तीसरी इमेज को भी लेके गया ऐसे ही ड्रैग करके और यहाँ पे एम एस पेंट में छोड़ दिया और यहाँ से सेव करके इसको भी यहाँ से अब क्रॉस कर देंगे। एम एस पेंट का काम ख़त्म हो चुका है। अब इस तीन इमेज को आप किसी भी document में Open कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे सबसे पहले हम इसे ड्रैग करके फ़ोटोशॉप में लेके चलते हैं। तीनों को सिलेक्ट करके मैंने ड्रैग किया और यहाँ फ़ोटोशॉप में लाके छोड़ दिया। जैसे मैंने छोड़ा देखिए तीन मेरी इमेज आ चुकी है। अब, अब क्या कर सकते हैं आप, इसमें एडिटिंग कर सकते हैं। फ़ोटोशॉप में ले जाके एडिटिंग कर लीजिए, चाहे आप इसको कोरल ड्रॉ में एडिटिंग कर लीजिए, कहीं भी इसमें एडिटिंग कर सकते हैं। तो बहुत ज़रूरी था Whatsapp Image को उन कोड से हटाना। तो एम एस पेंट में आपको सिर्फ सेव कर देना है फाइल को। इसके बाद इसमें व्हाट्सएप के कोड हट जाते हैं और आपकी जो इमेज है वो Open हो जाती है।
अब इसको आप सेव कर सकते हैं। अब तीनों का कोड हट चुका है। तो ऐसे और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।